Welcome to Learn Pharma In this video we will study about explanatory studies Last video में हमने पढ़ा था कि medical studies की दो types होती है हम यहाँ पे second type study करेंगे disruptive studies and now explanatory studies explanatory studies को analytical studies भी कहते हैं इसके अंदर हम क्या कहर होते हैं efficacy को determine कर रहे होते हैं और एक relationship identify कर रहे होते हैं कि occurrence of outcome or exposure of drug कि इसकी वज़ा से यह outcome हो रहा है यह नहीं हो रहा है इनके वीच में को relationship है यह नहीं इसमें हम यह पढ़ते हैं इसके दो design होते हैं observational and experimental जिभ हम observational studies की बात करते हैं तो इसके नाम से पदर चला है कि वह खुद investigator observe कर रहा होता है investigator क्या करते हैं जो health events हो रहे होते हैं पर उसे data लेता है उसको classify करता है sort करता है और compare करके इसको deeply देखता है कि हाँ यह cause and recurrence में कोई relationship है या नहीं जब हम यह relationship evaluate कर रहे होते हैं तो हम आपर दो approaches होते हैं and retrospective यह भी हम prospective studies में क्या कर सकते हैं कि हम start से जाते हैं हम देखते हैं कि हाँ इन्होंने यह चीज यूज करी exposure हुआ नहीं हुआ तो आगे जाकर इनको यह problem हो रही है यह क्या हो गई prospective इससे भी हम क्या बतासे हैं कि आपस में relationship है या नहीं है retrospective में क्या होते हैं बेकवर्ड जाते हैं उनको अलड़ी problem होती है हम यह देखते हैं और इससे बताते हैं कि आपस में relationship है या नहीं इसकी तीन type होती है case control, forward and cross-factional studies जब हम case control studies की बात करते हैं तो यह always retrospective होती है, मतलब backwards जा रही होती है इसकंदर हम दो groups करते हैं, एक case group, एक control group और इनको हम compare करके बताते हैं कि इनके बीच में कोई relationship था या नहीं और यह किसलिके से development हो रही है क्योंकि हम लोग साथ-साथ चल रहे हैं तो हम development यह बताते हैं इसकंदर इसके, for example, हमारा case group है उसमें 10 patients है 10 patients में से 8 patients को एक problem हो गई है और उनको exposure हुआ था और हम control group के बात करते हैं, तो control group के अंजर से 3 patients को problem हो गई है बिना exposure के तो इसका मतलब है कि जो case group था उसको exposure हुआ था इस वज़से उनको यह problem ज़ादा हुई है तो मतलब यह चीज इसके responsible हो सकती है, इनके बीट में relationship हो सकता है लेकिन patients को already problem होती है तो इस वज़से ही less time consuming होता है यह rare diseases के लिए ज़्यादा useful होता है क्यों? जो कि रियर diseases के क्या होता है कि हमें उसके बारे में ठीक से पता रही होता है और कभी कि बहुत ज़्यादा time के बाद होती है तो हमें क्या होता है उनको पहले से होई होती है हम से बीट कर लेते हैं इनके पास एक अजिकल advantage होता है क्यों? जो कि कुछ ऐसे चीज़े होती है जो बहुत harmful होती है तो हमें वो उनको induce करवाने पड़ती है वो उनको already होती है हम बास उसकी study कर लेते है इस ideal for exploring possible disease etiology to formulate specific hypothesis ये ideal होता है एक etiology बताने के लिए possible disease etiology बताने के लिए कि हाँ इस cause की वज़े से हो रहा होगा क्योंकि अब हम थोड़े specific हो जाते है तो इस पड़ा थे जो हम hypothesis जेते हैं वो भी specific hypothesis होता है और ये inexpensive भी होती है study लेकिन इसके भी कुछ disadvantages है इसके disadvantages क्या है कि हमें detailed study of mechanism इसमें नहीं पता चलता क्यों नहीं पता चलता? क्यों? क्योंकि हम लोगों इसको पूरा देखे ही नहीं है ये तो retrospective थी अब हमें क्या पता भी इसमें क्या क्या हुआ होगा हमें इतने information medium तो उतना बता सकते है और ये evaluation of therapy अथिकेस के अन्डेश पर फाल एक्सिस के लिए भी suited नहीं होता ये किस पर rely करता है? पेशन के recall पेशन के record और ये जो हमारे पास medical records होते है उस पे और डेटाबेस पर अगर इनके अंदे कुछ गल्दी हुई वल्लाद information होई तो हमारी research भी खराब हो जाएगी cannot control extraneous variables जो बहार की variables उनको effect कर रहे होंगे और उससे पहले इनवों अनके ये यूस किया था यूँ इस आऊटकम की वज़े से उन्होंने ये लिई चीज से यूस क bills जैसे कि अभ ये दवाई खाना के बाद उनके सठ नहीं बालेक। बेुज़ किसे दाहिक हो जाएगे उन्हों थी स्थ़चे जीन द्रोहिन का इसमें में दिखने द्राइप करते है. करते पमें, इसमेर और शॉचे आपको बाइस हो जाएग। इस आपको जाएग का साथ स्क्राइक्स्ठी verse एक हिनक पिस् kindness को इन्रो कियाद है हुआ एकक्सपोस्ट और नॉट स्कॉस्ट बीचिझ को ओ।कर सकता है अगर कहहते है वा और होसकतफे नहीं हुआ ऊपрий हो हमारे का क्रक्सकि यसका हम आॉटकम को हम देख रहे है इस के अनल यह प्रस्पेक्टिव भी हो सकता है और रिट्रस्पेक्टिव भी हो सकता है जब हम प्रस्पेक्टिव की बात करेंगे तो इसके अंदर क्या होगा हम लोग पहले ग्रूप पेशंट को सेलेक्ट करेंगे फिर उनको फॉलो करेंगे प्रस्पेक्टिव ली ओवर टाइम दाकर कि पेशेंट वो आउटकम डेवलपने और इसके ना कोई डिपरेंस नहीं आ रहे लेकिन अब जैसे कि हम लोग सबसार करते हैं कि पेशेंट को वह आउटकम हो जाये हमारा-देवर्स even हो जाये उसी दिए हमी है कि हमें ताइम कंसुबिंग होता है और होता है दिएक्सरometer यसा जैसे हमारे सबकुछ सामने हो रहे है किलिए अगkyo है कि देख रहे एक अगए और आशुरण्स पहोता है इसमें क्या problem होती है कि patient हो सकते है, respond करना बन कर दे तो drop out कर problem होता है, selection bias होता है, surveillance bias होता है और यह भी हो सकते है कि जो current practice है, drug use है और जो exposure factors है, वो over the time change ही हो जाया जब तक हमारी research computer हो रही है, वो change हो जाया लेकिन हम इसमें कुछ benefits दो होता है क्या benefits होता है, कि इसके अंदर हमें information मिल जाती है, risk और benefits की और हमारा पर एक flexibility होती है, कि हम जो variable चाहें वो choose कर सके now retrospective, इसके अंदर क्या होता है, all data including exposure and outcomes are obtained from existing records और databases, इसके अंदर सारा exposure और outcome का सारा data जो होता है, हम लोग इसके अंदर कर लेते हैं, existing records और databases, इसका मतलब क्या हुआ, कि तो हम investigation start कर रहे हैं, तब वो outcome हो चुका है वो outcome पहले ही हो चुका है, उसके बाद हम investigation start कर रहे हैं, लेकिन जब हम patient को select कर रहे होता है तो हम देखते नहीं कि किसको था, किसको आगे जगार हुआ किसको नहीं हुआ हम patient को select कर लेते है, उन के patient पर इन groups में divide के जाते हैं, और फिर देखा जाता है कि आगे जाने के बाद उनको वो हुआ था या नहीं हुआ था Once all patients are included in their groups, examiners at later point can examine the existing data whether the patients in each group did or did not develop outcome of intervention को हुआ या आगे जाकर कि नहीं हुआ यह कोई को होता है क्योंकि उनको अलड़ी हुआ हुआ और इसी वरे से less expensive ही होता है लेकिन इसके नदर क्या होता है डेटा इनके रिज भी हो सकते है क्योंकि हम लोग rely कर रहे हैं रिकार्ड के उपर और डेटा बेस के उपर Now third क्या है? Cross-sectional study Cross-sectional study के अंदर हम लोग यह क्या होता है है जो हम survey कर रहे होते हैं बितकली वह वाली studies होते हैं Both characteristics and outcomes are assessed at the same time, same time पे ही दोने चीज़े हम assist कर रहे होते हैं इसके अंदर हम possible risk factors बता सकते हैं और यही बता सकते हैं किस वज़ा से हो रही हो, किस point पे इसका prevalence rate क्या था हम लोग सब बता सकते हैं इसके बारे में लेकिन इसके अंदर क्या problem आती है selection bias जो हम लोग patients choose कर रहे हैं कि उसके प्राबलम नहीं हो गई है Difficult to establish cost effective relationship इसके अंदर क्या होता है कि अब हम patient आगे में बता रहे हैं कि हाँ यह यूज कर रहे हैं लेकिन हम इसके अंदर relationship को establish इतनी यकीन से नहीं कर सकते हैं और यह inaccurate भी इसी वज़से होता है कि वो style supporting कर रहे हैं patient बता रहे है कि हाँ मैंने यह कर रहा था और मुझी यह मिसला हो गया था हो सकते है कि patient के understanding में कोई और कोई गल्ती हो गई हो सकते हैं हम जिस perspective से यह चेक कर रहे हैं patient किसी और ही perspective से हमें बता रहे हो and second जो type है वो क्या है experimental studies experimental studies क्या होती है always prospective होती है यह forward flow में जहारी होती है involved actual intervention and manipulation of variables जो variables होते हैं उनकी actual intervention यहा हो रही होती है जो हम variable ले रहे होते हैं वो हमारी study को manipulate कर रहे होते हैं इसकी दो types होते हैं controlled and uncontrolled control के अंदर क्या होते हैं comparison groups को use कर रहे होते है it allows for determining possible influence इसकी विदर से हमें क्या बता पॉसिबल influence भी पता चलता है कहां इनको नहीं हो रहा है इनको हो रहा है तो किस वज़े चे हो रहा होगा comparison भी कर सकते हैं other proven therapies के साथ strongest type है study की सबसे strongest type है experimental की controlled study uncontrolled के अंदर के और होते हैं हम serious conditions में use कर रहे होते हैं जो हम placebo को use नहीं कर सकते हैं और हमारे पास कोई और तरीका भी नहीं होता तब हम uncontrolled studies को use करते हैं इसके अंदर हमारे पास authentic type की information नहीं मिल पाती है प्योंकि हमने compare ही नहीं के ओदा compare करते हैं आपको इन वीडियो समझ आई हैं पसंद आई हैं तो प्लीज मेरे चैनल को सब्स्राइब के जिए इस वीडियो को लाइक के जिए और प्लीज से अपने प्रेंच के साथ शेयर के जिए दाके तो उस्टेट लोग भी समझ सकें और उनकी भी help हो सकें तक्यू